पल्लू तो वो गंदगी जो कृष्णा जी जैसे अच्छे इंसान को सही सोचने का मौका ही नहीं देती।
जिस घर में रहती है उसी घर की सुख और शांति को बर्बाद कर बैठी है।
हम तो कहते हैं ऐसी औरत को सीधा नरक का रास्ता दिखा देना चाहिए। हम तुमको पायल को मारने के ऐसे तरीके बताएंगे कि सांप भी मर जाएगा और लाठी भी नहीं टूटेगी।
क्रिश उठो, क्रिश उठो, क्रिश, क्रिश उठो, जल्दी उठो प्लीज।
क्या है पायल?
यही कि अम्मा कैसे बिंदी को पट्टी पढ़ा रही है और कैसे अम्मा ना बिंदिया को नए नए तरीके सिखा रही है हमारा मर्डर करने के लिए। तुम चलो और देखो, जल्दी चलो।
क्या बकवास कर रही है तुम?
तुम चलो पहले हमारे साथ।
कलर चैनल पर आ रहे सीरियल सुहागन के आने वाले एपिसोड में आपको देखने को मिलने वाला है बड़ा ट्विस्ट, जहां पर एक बार फिर से पायल ने अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से एटलीस्ट क्रिश को तो अपने काबू में कर लिया है। यानी कि पायल एक गेम खेलती है जिसके चलते क्रिश भी इमोशनल हो जाता है और यहाँ पर क्रिश पायल को गले लगा लेता है। पायल को गले लगाकर कहता है तुमने सोच भी कैसे लिया, हम तुमसे कितना प्यार करते हैं ये हम ही जानते हैं,
गौरिया तू भी कितनी भोली है। अरे इस दवा से तो कीड़े भी ना मरे, मुश्तंडी कहाँ से मरेगी? देख तुझे ऐसी दवाई बनानी है जो जहर भी ना लगे और दवा भी ना लगे। बस एक बार खाते ही मुश्तंडिया चारों खाने चित।
तुम हमारे बारे में ऐसा क्यों सोच रही हो। और यहाँ पर पायल जो है रोते रोते क्रिश को ड्रामे करके दिखा रही है और क्रिश इस ड्रामे का शिकार हो गया है। दूसरी तरफ से बिंदिया भी ये सब देखती है कि पायल और क्रिश जो है गले मिल रहे हैं और यहाँ पर बिंदिया को भी अजीब लगता है ये हो कैसे गया। खैर एनीवेज, यहाँ पर जो अम्मा जी का अतीत था वही वर्तमान काल में यानी कि वही प्रेजेंट में ना हो बिंदिया के साथ, और बिंदिया की सोतन यानी कि पायल ऐसा कुछ ना करे जो अम्मा जी के साथ हुआ था, तो इसीलिए अम्मा जी इस दर्द को महसूस कर पा रही हैं और बिंदिया का साथ दे रही हैं कि भाई बिंदिया तुम अगर असली पत्नी हो तो तुम ही रहोगी, सोतन की कोई एंट्री नहीं है। तो ऐसे में अम्मा जी बिंदिया के साथ हो गई हैं और यहाँ पर ये लोग पायल के खिलाफ प्लान भी बनाते हैं और पायल को जिस तरीके से शगुन दिया जाता है तो पायल इस शगुन को हाथ भी मार देती है और कहती है ये लोग मुझे मारना चाहते हैं, तुम लोगों को नहीं पता, बिंदिया और अम्मा जी एक टीम में हो चुके हैं। और यहाँ पर क्रिश के हाथों से वो थप्पड़ भी खाती है। तो जैसे जैसे क्रिश और पायल नजदीक आए वैसे वैसे ये दूर भी हो रहे हैं, क्योंकि अम्मा जी और बिंदिया जो है एक ऐसा काम करने जा रहे हैं कि भाई पायल को रास्ते से हटाना ही है। मारने का शायद इनका प्लान नहीं है, ऑब्वियसली मारेंगे नहीं, बहुत बड़ी बात है मारना, लेकिन हाँ सोतन है तो सोतन को हटाना जरूरी है। खैर कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय बताइए और कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब।